जय हिंद मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आशा करता हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। देखिए लास्ट क्लास में, लास्ट दो क्लास में Photoelectric effect यानी मॉडर्न फिजिक्स का ये जो पार्ट है Photoelectric effect, तो अभी <clears throat> ये पहला पार्ट हमारा चल रहा है, ठीक है। तो इसमें हमने अभी तक क्या-क्या पढ़ा दिया आपको, ये देखो, ये जो टॉपिक है आपका, इसमें से मैंने आपको पॉइंट वन पढ़ा दिया, पॉइंट टू भी पढ़ा दिया, पॉइंट थ्री पढ़ा दिया, पॉइंट फोर पढ़ा दिया, ठीक है, और पॉइंट फाइव भी पढ़ा दिया, पॉइंट सिक्स भी आपका हो गया था कल। आज हम लोग पढ़ेंगे पॉइंट नंबर सेवन, ठीक है। बट बिफोर दैट कि हम पॉइंट नंबर सेवन पढ़ें उसके पहले <clears throat> मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने लास्ट क्लास में आपको Assignment दिए थे। कैसे Assignment दिए थे वो देखिए, ये जो Assignment है मैंने आपको ये लास्ट क्लास में Assignment, ये Assignment मैंने आपको लास्ट Lecture में दिया था, ठीक है। अभी देखो इसमें ये जो Assignment है कुछ बच्चों ने किया है और कुछ ने मुझे रिप्लाई भी किया है। तो अभी इसका देखो नीचे जो है आपका इसका आंसर की नीचे दिया हुआ है, जैसे आपका जैसे क्वेश्चन नंबर वन का ए है, फिर टू का आंसर ए है, थ्री का बी है, फोर का सी है, फाइव का डी है एंड सिक्स का ए है। अब इसमें से ध्यान देने वाली बात यह है कि question number six and question number two, इसमें दो न्यूमेरिकल हैं, ठीक है। तो इसमें देखिए सबसे पहला जो सवाल है वो ये है कि who discovered photoelectric effect, तो इसका आंसर आपका है हर्ट्ज। हर्ट्ज साहब ने Photoelectric effect को सबसे पहले डिस्कवर किया था, <clears throat> ठीक है। आफ्टर दैट जो दूसरा क्वेश्चन है आपका, ये देखिए क्वेश्चन नंबर टू, तो क्वेश्चन नंबर टू जो है ये आपका energy of a photon is equal to three kilo electron volt, ठीक है। किसी फोटोन का जो एनर्जी है वो थ्री किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है। अब यहाँ पर बात ये होती है कि अगर इलेक्ट्रॉन का एनर्जी थ्री किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, ठीक है, तो इस केस में हमें निकालना क्या है, its linear momentum will be. अगर ध्यान से देखा जाए तो हमें क्या निकालना है, its linear momentum will be, ये सवाल है आपका। <clears throat> तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शंस दिए हुए हैं मेरे पास, तो आपको मैं बता दे रहा हूँ कि फोटोन का एनर्जी दिया हुआ है और निकालना मोमेंटम है, तो एनर्जी को हम लोग ई से रिप्रेजेंट करते हैं और मोमेंटम को रिप्रेजेंट करते हैं पी से, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एनर्जी का जो इक्वेशन होता है इस चैप्टर में वो होता है एम सी स्क्वायर, ये आइंस्टीन है ना, मास एनर्जी रिलेशन इसको कह सकते हो आप। और जो मोमेंटम होता है वो मास इंटू वेलोसिटी होता है। तो हम अगर यहाँ से m की वैल्यू निकालना चाहेंगे तो m इज इक्वल्स टू कितना आ जाएगा, m इक्वल्स टू आ जाएगा ई अपॉन सी स्क्वायर, ठीक है। तो ई अपॉन सी स्क्वायर आ जाएगा, सही तो बता रहा हूँ ना? हाँ बिल्कुल सही बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम निकालना चाहेंगे मोमेंटम, तो m के जगह पर, इस वाले m के जगह पर हम क्या रख देंगे, m के जगह पर रख देंगे E अपॉन सी स्क्वायर। और यहाँ पर देखिए इस ये v जो है ये वेलोसिटी है, तो इसके जगह पर हम c रख देते हैं। क्यों? क्योंकि हम किसका एनर्जी, किसका मोमेंटम निकालना चाहते हैं, फोटोन का। और फो-, फोटोन किस स्पीड से चलती है, लाइट के स्पीड से चलती है, तो लाइट का स्पीड सी होता है। तो यहाँ पर देखिए फाइनली मेरे पास जो रिलेशन आ गया P equals to E by C square और इंटू सी, ठीक है। तो ये सी ने सी को मार दिया और अब हमारे पास यहाँ पर बच गया, ऊपर में ई बच गया और नीचे में सी बच गया, ठीक है। तो सी की वैल्यू हम जानते हैं, इसकी वैल्यू होती है three into ten to the power eight metre per second, ठीक है। ऊपर में जो हमारा ई है वो एनर्जी है और वो एनर्जी आपका दिया हुआ है थ्री किलो इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो अब मैं देखो आपको बता दूं कि ई इक्वल्स टू मेरे पास दिया हुआ है थ्री के जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट। तो थ्री का तो हो गया three into ten to the power three और into one point six into ten to the power, ठीक है। या फिर इसको ये, अ, के जी जो है ये एस आई यूनिट में है तो उसको एस आई यूनिट में ही रहने दे, देते हैं। तो ये आपका हो गया थ्री इंटू मतलब थ्री के जी इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऐसा है। तो हम इसको ऐसा लिख सकते हैं three in three K G into electron volt को ऐसा लिखा जा सकता है one point six into ten to the power minus nineteen volt, ठीक है, इतना लिख सकते हैं इसको। तो ये जो वैल्यू आएगा आपका ऐसा यूनिट में आ जाएगा। ये तो ऊपर में था, नीचे जो हमारा वैल्यू था, ठीक है, हमें क्या निकालना था, मोमेंटम। तो और मोमेंटम का फॉर्मूला हमारे पास क्या था, P equals to E upon C. तो इस सी नीचे रहेगा तो three into ten to the power हो जाएगा आपका एट, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखिए एक बात और है कि यहाँ पर ये थ्री ने थ्री को कैंसिल कर दिया, ठीक है, यहाँ पर थ्री ने थ्री को कैंसिल कर दिया और जब ये कैंसिल हो जाएगा तो आपको यहाँ पर क्या मिल जाएगा, ये देखो टेन का पावर जो एट है, ये टेन का पावर एट ये ऊपर चला जाएगा, ये टेन का पावर एट ऊपर चला जाएगा, तो यहाँ पर हो जाएगा टेन का पावर माइनस नाइनटीन पहले से था और ये एट ऊपर जाएगा तो माइनस एट हो जाएगा। तो minus nineteen and minus eight minus twenty seven, I think minus twenty seven ही होना चाहिए। अच्छा, ये जो के जी है इसको भी हम बदल लेंगे, इसको ten to the power three कर लेंगे, ठीक है, क्योंकि हमें किस में निकालना है, जूल में निकालना है। हाँ, यहाँ पर देखो ये हो गया आपका P equals to E upon C, तो ई अपॉन सी करेंगे तो ये हो गया आपका थ्री into kilo electron volt है तो three into ten to the power three इतना इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो गया। फिर इलेक्ट्रॉन को भी हम कन्वर्ट कर लेंगे one point six into ten to the power minus nineteen, ठीक है, इतना हो गया आपका वोल्ट। और नीचे हो गया आपका सी, सी की value three into ten to the power eight. तो ये देखो थ्री ने थ्री को मार दिया, अब ये वन पॉइंट सिक्स इंटू ऐसा आ गया, वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन का पावर माइनस नाइनटीन है, one point six into ten to the power minus nineteen है, और यहाँ पर थ्री है, और ये नीचे आठ से ऊपर जाएगा, तो ये फाइनली हो जाएगा ऐसा one point six into ten का पावर माइनस नाइनटीन ऊपर में पहले से था, और into ten to the power three भी था, और नीचे से गया टेन का पावर माइनस एट। तो इसको सॉल्व करोगे तो इतना आ जाएगा one point six into ten to the power minus twenty four इतना आ जाएगा। तो इतना के जी मीटर पर सेकेंड आ जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखो ये जो option A will be the answer. उसी प्रकार यहाँ पर अगर क्वेश्चन नंबर छः की बात की जाए तो इसमें पूछा गया है कि energy of photon having lambda equals to four thousand angstrom will be, ठीक है। तो ये देखिए ये जो एनर्जी होती है फोटोन की, हम एनर्जी का कैलकुलेशन कैसे करेंगे, तो एनर्जी हमारे पास दिया हुआ है, एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है ये होता है एच सी अपॉन लेमडा, ये होता है। और ये जो एच होता है, एच, एच होता है प्लांक्स कांस्टेंट और सी होता है वेलोसिटी ऑफ लाइट। तो प्लांक्स कांस्टेंट की जो वैल्यू होती है वो होती है six point two, six point two three into ten to the power ऐसे ही कुछ होता है माइनस ट्वेंटी फोर या ऐसे ही कुछ होता है, टेन टू द पावर हाँ minus thirty four joule second, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए तो ये ई इक्वल्स टू आ गया एच सी अपॉन लेमडा, तो एच की जगह पर हो गया six point two three into ten to the power minus thirty four, minus thirty four और इंटू सी की वैल्यू हो जाएगी three into ten to the power eight, ठीक है। अब नीचे आ जाएगा लेमडा आपका, तो नीचे जो लेमडा आएगा, लेमडा का वैल्यू हम कितना दे देंगे, लेमडा हमारे पास बोला गया चार हज़ार एंगस्ट्रम की बात की गई है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए एंगस्ट्रम है, तो यहाँ पर ये जो है आपका ये भी जूल सेकंड में है, ये मीटर पर सेकंड में है और ये आपका एंगस्ट्रम में है, ठीक है। तो <clears throat> यहाँ पर हम यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन वोल्ट है, ठीक है, जब इसको सॉल्व किया जाएगा, किसको, एच सी और अपॉन लेमडा को, तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व करने के बाद हमारे पास ये जो वैल्यू आएगा, इसको इस पूरे को सॉल्व करने के बाद ये वैल्यू आएगा थ्री पॉइंट वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट ऐसा आएगा, ठीक है। तो थ्री पॉइंट वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट आया मेरे पास, लेकिन हमारा जो आंसर है वो इलेक्ट्रॉन वोल्ट में तो है ही नहीं, हमारे आंसर में जो यूनिट दिया हुआ है वो जूल में दिया हुआ है। तो इसको सॉल्व करके आपको जैसे थ्री पॉइंट वन इलेक्ट्रॉन वोल्ट आया है तो इसको हम कैसे जूल में बदलेंगे, थ्री पॉइंट वन का वन हो गया, थ्री पॉइंट वन का थ्री पॉइंट वन हो गया, और ये हो गया इलेक्ट्रॉन के बदले हो गया आपका one point six into ten to the power minus nineteen, और ये वोल्ट को वोल्ट ही रहने देंगे, या इतना आप डायरेक्ट इतना जूल कर सकते हो, ठीक है, तो इतना जूल हो गया आपका। तो ये हो गया आपका three point one into one point six, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से सॉल्व कर लीजिए। इसको सॉल्व करेंगे तो इसको सॉल्व करने के बाद आपका आंसर आ जाएगा four point nine six into ten to the power minus nineteen या ट्वेंटी, ऐसे ही कुछ आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए option A will be the correct answer, clear है। तो ये सारा चीज़ था, ठीक है। मैंने दस क्वेश्चन का प्रॉमिस किया था, लेकिन मैंने छः ही क्वेश्चन दिया था आपको, क्योंकि मुझे लगा बाद में कि थोड़ा सा बर्डन बढ़ जाएगा, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर वन हो गया, टू हो गया, सिक्स हो गया। और अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर जो है वर्क फंक्शन पे है, डायरेक्ट डेफिनेशन से क्वेश्चन पूछा गया, the minimum energy required by an electron to escape, to escape from the metal surface, ठीक है ना, is called threshold, sorry work function, है ना। तो जो मिनिमम एनर्जी चाहिए है ना एमिशन के लिए, तो उस मिनिमम एनर्जी को थ्रेशोल्ड सॉरी वर्क फंक्शन कहते हैं, ठीक है। उसको देखिए according to Lenard experiment when UV rays are incident on anode, जब यूवी रेज एनोड पे पड़ता है तो <clears throat> आपको एक्सपेरिमेंट में याद होगा बहुत अच्छे से, मैंने ऐसा एक्सपेरिमेंट आपको बताया था कि इधर एनोड होता है और इधर होता है कैथोड, और यहाँ से रे ऑफ लाइट इंसिडेंट होती है। तो देखिए लेनार्ड साहब ने जब एक्सपेरिमेंट किया था तो उनके एक्सपेरिमेंट में ये बड़ा होगा, ये माइनस ये प्लस है ना, तो उनके एक्सपेरिमेंट में उन्होंने कैथोड पे जब यूवी रेज को इंसिडेंट कराया, लाइट रेज को, ठीक है ना, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन का एमिशन हुआ और इसमें करंट फ्लो हुआ। लेकिन जब यही एक्सपेरिमेंट जब उन्होंने एनोड पर इंसिडेंट कराया तब कोई हलचल नहीं हुई, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए electrons are ejected and current flows, तो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर देखिए दूसरा ऑप्शन है बट करंट डज नॉट, है ना, electrons are ejected but current does not flow, ऐसा कह सकते हैं। ऑप्शन सी में है करंट मे और मे नॉट फ्लो, है ना, मे और may not flow, and option D है नन ऑफ these. तो क्वेश्चन नंबर तीन का जो ऑप्शन है, देखिए तीन का कौन सा ऑप्शन है, बी ऑप्शन है, ठीक है। यहाँ पर ये आप याद करिएगा, अगर प्रीवियस Lecture आप अच्छे से देखे होंगे तो आपको याद होगा कि मैंने लेनार्ड के बारे में बताया था कि जब हम लोग कैथोड में रॉड पे, जब कैथोड सेक्शन पे जब हम लोग इंसिडेंट करते हैं तो वहाँ पर जो एमिशन होता है वो होता है, बट एनोड पे अगर इंसिडेंट किया जाए तो कोई मतलब इलेक्ट्रॉन तो एमिशन होती है बट जो करंट होना चाहिए वो करंट फ्लो नहीं होती। तो यहाँ पर ऑप्शन बी हो गया आपका करेक्ट ऑप्शन, ठीक है। तो ये सारा चीज़ हो गया।
ये हो गया आपका। उसके बाद ये one two three and four भी हो गया आपका। फाइव नंबर क्या है, in photoelectric emission. Photoelectric emission में क्या क्या होता है, suitable frequency illuminated as a metal surface, ये सही बात है। बी में क्या है आपका, electrons are emitted from the metal surface, ये भी सही बात है, इलेक्ट्रॉन मेटल सरफेस से निकलता है। और सी में क्या है, light are incident on the metal surface, तो ये बात भी आपका सही है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो ऑप्शन होगा वो डी हो जाएगा, तो ये ऑल ऑफ द अबव, ठीक है। ये तो था आपका Assignment की बात। अभी और देखो एक और चीज़ आपको बताना है मुझे, ये सारे वो इंपॉर्टेंट फार्मूला है जिस फार्मूला के मदद से आप न्यूमेरिकल सॉल्व करोगे। पहला आपका जैसे Photoelectric effect में जैसे देखिए सबसे पहला फार्मूला आता है एनर्जी ऑफ फोटोन के पास, फोटोन के पास कितनी एनर्जी होती है, एच न्यू होती है, जिसको हम लोग एच सी बाई लेमडा कहते हैं, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पर जो ई है वो एनर्जी है, एच है प्लांक्स कांस्टेंट जिसका वैल्यू दिया हुआ है, न्यू जो है वो फ्रीक्वेंसी है, और सी स्पीड ऑफ लाइट इसकी वैल्यू तो three point eight sorry three into ten to the power eight metre per second, ठीक है। उसके बाद एक आता है मोमेंटम का फॉर्मूला, तो मोमेंटम का सवाल मैंने अभी आपको कराया था, ये इसी फार्मूला पे बेस्ड था, P equals to E by C, और इसको हम लोग एच न्यू बाई सी भी कहते हैं या फिर एच बाई लेमडा भी कहते हैं, ठीक है। उसके बाद इफेक्टिव मास, ये भी मैंने आपको थोड़ी देर पहले अभी न्यूमेरिकल सॉल्व करते वक्त बताया था। तो एम इक्वल्स टू होता है ई बाई सी स्क्वायर, ये कैसे आया है, यह आया है ई इक्वल्स टू होता है एम सी स्क्वायर, ठीक है। तो अगर हम एम को इधर रहने देंगे और सी स्क्वायर को इस तरफ लाएंगे तो ये हो जाएगा ई बाई सी स्क्वायर, तो एम इक्वल्स टू हो जाता है C E by C square. तो यहाँ पर देखिए एम को जो है वो बोला गया है effective mass of photon, photon का इफेक्टिव मास, ठीक है। और जैसा कि हम जानते हैं कि एनर्जी को एच सी बाई लेमडा कहते हैं, ये देखो एच सी बाई लेमडा कहते हैं एनर्जी को, तो ई की जगह पर एच सी बाई लेमडा रख देंगे तो H C by lambda C square हो जाएगा, या फिर कह लो कि एच बाई सी लेमडा हो जाएगा। तो यहाँ पर फाइनली देखा जाए कि जो इफेक्टिव मास होता है वो inversely proportional to the wavelength होता है। एक टॉपिक मैंने आपको अभी तक नहीं पढ़ाया है, that is called point number four, that is called intensity of light, ठीक है। तो इंटेंसिटी पर भी क्वेश्चन कभी-कभी पूछ देता है कि इंटेंसिटी कैसे निकलता है। मान लीजिए आपको ऐसा दे देगा, ठीक है, और यहाँ पे बोल देगा कि ये कुछ आ, कोई भी इंसिडेंट हो रहा है, तो इस इंसिडेंट में आपका, ठीक है, मतलब मान लीजिए कि इसका सरफेस एरिया आपका ए है, तो ए सरफेस एरिया तक बोलेगा, ए सरफेस एरिया पे बोलेगा टी टाइम तक जो है वो इंसिडेंट हो रहा है, ठीक है। तो और फोटोन, कोई फोटोन, कोई पार्टिकुलर फोटोन दे देगा और उसका वो एनर्जी भी दे देगा, तो बोलेगा कि इस, ये जो लाइट है तो इसकी इंटेंसिटी निकालिए। तो यहाँ पर देखिए इंटेंसिटी का हमारे पास ये फार्मूला है, इंटेंसिटी बराबर जो फार्मूला होता है वो मेन होता है आपका पावर अपॉन एरिया, ठीक है। पावर पर यूनिट एरिया जो होता है उसी को हम लोग इंटेंसिटी बोलते हैं, या फिर कह लो पावर पर यूनिट एरिया कह लो, या फिर कह लो energy per unit area per unit time, ठीक है। तो यूनिट टाइम में ठीक है, यूनिट टाइम में या और यूनिट एरिया में, यूनिट एरिया में यूनिट टाइम में कितने एनर्जी इंसिडेंट हुई, that is called intensity of light. ठीक है, तो पावर पर यूनिट एरिया जो है वो इंटेंसिटी बताता है। इसकी एसआई यूनिट होती है joule per metre square per second, और या कह सकते हैं वाट पर मीटर स्क्वायर। ठीक है, तो और एनर्जी जो होता है इंसिडेंट इन टाइम टी, ठीक है, energy incident in time T, E जो है यहाँ पर इस फॉर्मूला जो ई है वो है आपका energy incident in time T, मतलब टी टाइम में कितनी एनर्जी इंसिडेंट हुई। तो ये आपका जो हो गया, आपका हो गया ये आपका एन एच न्यू हो गया। अब यहाँ पर देखिए कैपिटल एन लिया गया है, capital N is the number of photon, ठीक है, और एक स्मॉल एन भी आएगा आगे चल के। तो यहाँ से हम कह सकते हैं कि आई इक्वल्स टू, जैसे ई था ना, तो ई के जगह पर तो हमारा ये हो गया आपका, यहाँ पर देखिए ई, ई इक्वल्स टू कितना आ गया आपका एन एच न्यू आ गया। तो हम डायरेक्ट लिख सकते हैं कि I equals to E by A T था, तो ई के जगह पर आपका आ गया एन इंटू एच न्यू। फिर एच न्यू को हम लोग लिख सकते हैं, ए, मतलब एन, ठीक है ना। तो ये आपका देखिए जो एन कैपिटल एन है तो कैपिटल एन बाई टी, ठीक है, कैपिटल एन बाई टी, तो कैपिटल एन बाई टी को हम लिख, लिख सकते हैं एन। तो अगर ऐसा लिख देंगे तो इस वाले इक्वेशन को हम फिर ऐसा लिख सकते हैं, मतलब एन इंटू एच न्यू, ठीक है। आप इसको एक्स मत समझना ना, इसमें जो है आपका इसको एक्स मत समझना, ये न्यू है ऐसा, ठीक है, एक्स जैसा दिख रहा होगा आपको यहाँ पर देखिए, बट अगर ध्यान से देखेंगे तो रियल में ये एक्स नहीं है, ये आपका न्यू, न्यू मतलब फ्रीक्वेंसी, ठीक है। तो अब यहाँ पर देखिए स्मॉल एन जो आया है उसकी बात क्या है, स्मॉल एन इक्वल्स टू क्या है, small N equals to capital N by small T and this equals to number of photon per second. एक सेकंड में कितने नंबर ऑफ फोटोन इजेक्ट हुए या इंसिडेंट हो कह सकते हो ऐसा भी, ठीक है। तो दोनों इक्वेशन से यहाँ पर एन, तो आपको जैसे देखो यहाँ पर अब इस ये फॉर्मूला का लिस्ट मैंने आपको इसलिए दिया क्योंकि आपको पता चल सके कि किस तरह के सवाल पूछे जा सकते हैं, ठीक है। सबसे पहला तो देखो इस वाले इक्वेशन से आपको या तो एनर्जी पूछ देगा, या अगर एनर्जी दिया हुआ रहेगा तो लेमडा पूछेगा कि कोई इंसिडेंट हो रही है, मतलब कोई, अ, यूवी रेज या कोई भी रेज इंसिडेंट हो रही है तो <clears throat> फोटोन जिसकी लेमडा इतना है, मतलब कुछ भी है, है ना, तो उसके पास एनर्जी निकालो। तो दूसरा आपका फिर जो होगा, दूसरा मोमेंटम पूछ सकता है, मोमेंटम निकालने के लिए, तो एनर्जी मोमेंटम ये दोनों हम लोग क्वेश्चन कर चुके हैं। फिर तीसरा आपका इफेक्टिव मास निकालने के लिए दे सकता है। ये सवाल हम लोगों ने नहीं किया है इंटेंसिटी पे, इसको अभी थोड़ी देर में हम लोग करने वाले हैं, ठीक है। और एक आपका जो है फॉर्मूला, ये आपका ये नंबर ऑफ फोटोन पूछता है कभी-कभी कि नंबर ऑफ फोटोन निकाल के बताइए कि कितने नंबर ऑफ फोटोन्स निकले। अब सवाल हो-, ये उठता है कि सर इन सभी, मतलब ये जो चार आपने प-, टाइप्स ऑफ क्वेश्चन बताए, तो इसमें से आपने चलो दो तीन टाइप तो आपने ये टाइप, ये टाइप, ये टाइप सब करवा दिया है, लेकिन ये टाइप तो आपने कराया नहीं, तो इसमें कैसा सवाल पूछा जाता है इंटेंसिटी पे सवाल और नंबर ऑफ फोटोन पे कैसे सवाल है। तो ये देखिए आपका, इसका भी मैंने उपाय करके रखा है। ये आपका जो पहला इलस्ट्रेशन है आपका, यहाँ पे देखिए, this illustration is इलस्ट्रेशन 3.2 कह रहा है कि the sun delivers about 1.4 kilowatt per metre square, यानी ये 1.4 किलोमीटर, अ, किलोवाट पर मीटर स्क्वायर, ये क्या दिया हुआ है, ये जो आपका दिया हुआ है <clears throat> ये आपका <clears throat> एनर्जी दिया हुआ है, ठीक है। क्या दिया हुआ है, एनर्जी, क्योंकि जो एनर्जी होता है, है ना, वो होता है E into, sorry, E divided by S into T, ठीक है। तो ये दे दिया आपका of electromagnetic flux of the earth surface. फिर से पढ़ते हैं क्वेश्चन को, the sun delivers about 1.4 kilowatt per metre square of electromagnetic flux to the earth surface. तो कैलकुलेट, क्या कैलकुलेट हो रहा है, द टोटल पावर इंसिडेंट, ठीक है। यहाँ पर देखिए टोटल पावर निकालना है on a roof of dimension 8 metre into 20 metre, ठीक है, क्योंकि अर्थ तो बहुत बड़ी है, बट हमको कितना निकालना है, 8 मीटर इंटू 20 मीटर, इतना एरिया पे, ये एरिया एक तरह का डायमेंशन दे दिया, मतलब इतने एरिया पर आपका निकालना है क्या कि कितना पावर, ठीक है, ये हुआ the total power incident on a roof, ठीक है। तो पावर पूछा जा रहा है, एक तरह का आप समझ लो कि एनर्जी फ्लक्स। अब यहाँ पर देखिए आपको मैं बता दूँ कि जो एनर्जी फ्लक्स होता है, एनर्जी फ्लक्स एक नया टर्म है आप लोगों के लिए। तो एनर्जी फ्लक्स का मतलब क्या होता है, इसको आप इंटेंसिटी की तरह ही समझ सकते हो, और ये होता है E divided by A into T. यानी अभी आपने पढ़ा कि energy flux, energy flux is also called intensity, यानी आपसे इंटेंसिटी पूछा जा रहा है, ठीक है। तो ये आप इंटेंसिटी का फॉर्मूला हम डायरेक्ट लगाएँगे कि E equals to E divided by A into T. अब यहाँ पर देखिए एरिया निकल जाएगा आपका 8 मीटर इंटू 20 मीटर है, तो 28 जब 160 होता है, तो एरिया यहाँ पर हो गया आपका, एरिया हो गया आपका 8 इंटू 20, तो this is called 160 metre square, ठीक है। तो यहाँ पर फॉर्मूला अगर हम पुट करेंगे तो यहाँ पर देखिए 1.4 किलोवाट पर मीटर स्क्वायर दिया है, तो 1.4 किलोवाट है तो इसको 10 का पावर 3 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आ जाएगा आपका वाट पर मीटर स्क्वायर, इतना वाट पर मीटर स्क्वायर। तो यहाँ पर इंटेंसिटी जो हो जाएगी वो हो जाएगी आपका E upon A into T, clear है। तो ई की वैल्यू कितनी है, अब देखिए यहाँ पर अगर ध्यान से देखा जाए तो एनर्जी पर यूनिट टाइम, इसको क्या बोलेंगे, सॉरी, इसको हम बोलेंगे एनर्जी पर यूनिट टाइम को, इसको हम लोग बोलते हैं पावर, और पावर बाई एरिया हो गया, यानी इंटेंसिटी को हम लिख सकते हैं पावर अपॉन एरिया। अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है पावर, ठीक है। क्वेश्चन पढ़िए, find the total power, find the total power incident on the roof of a dimension. तो यहाँ पर जो टोटल पावर होगा, तो टोटल पावर हमारे पास निकल जाएगा पी, जैसे आई इक्वल्स टू कितना निकला, पी अपॉन ए, तो पी इक्वल्स टू कितना हो जाएगा, आई इंटू ए हो जाएगा। अब आई की वैल्यू हमारे पास दी हुई है कितनी है, one point four into ten to the power three कर लेंगे, ठीक है, ये हो गया आपको। और एरिया आपका हो गया एट इंटू ट्वेंटी, तो इसको सॉल्व करके जो आ जाएगा वो आपका आ जाएगा पावर, ठीक है। तो इतना आ गया पावर, जो, अ, पावर जो आपका आएगा two point two four into one zero five इतना वाट आएगा, ठीक है। तो इतना वाट, इसको आप डायरेक्ट इस वाले को दो सौ चौबीस किलो वाट ऐसा लिख सकते हैं आप, ठीक है। तो ये आप कैलकुलेट करना, मैंने हिंट, हिंट कर दिया है, ठीक है। अब बढ़ते हैं थोड़ा सा आगे। अब देखिए, sorry, the solar energy in joule है ना, ये भी कैलकुलेट करना। The solar energy in joule incident on the roof in one hour, मतलब एक घंटे में ज़मीन पर कितनी एनर्जी आई, ठीक है। तो कितनी एनर्जी आई, तो ये भी आप निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे, हमारे पास फॉर्मूला है power equals to energy by time, ठीक है ना, ठीक है। आप याद करिए पावर इक्वल्स टू होता था डब्ल्यू बाई टी होता था, ये फॉर्मूला तो आपको पढ़ा होगा मैकेनिक्स में। तो यहाँ पर वर्क डन को किसके वजह से होगा, एनर्जी की वजह से होगा। तो यहाँ पर पावर इक्वल्स टू हो जाएगा ई बाई टी, तो power equals to E by T अगर निकालेंगे तो मेरे पास एनर्जी निकालना है, तो ई इक्वल्स टू हो जाएगा पावर इंटू टाइम। तो पावर तो हमारे पास दिया हुआ है, पावर अभी हम लोग निकाल चुके थे two, uh, two point two four into ten to the power five, ऐसे ही कुछ आएगा पावर। और इंटू टाइम जो आपका आएगा, टाइम कितना घंटा दिया है, एक घंटा दिया है, तो एक घंटा को हम सेकंड में बदल लेंगे क्योंकि ऐसा यूनिट ले लेंगे सेकंड का, सिक्सटी इंटू सिक्सटी कर लेंगे। तो इसको सॉल्व करके जो आ जाएगा वो आपका आंसर हो जाएगा। मैं आपको आंसर बता देता हूँ इसका, इसका आंसर आएगा आपका eight zero six point four, uh, into ten to the power eight zero six point four into ten to the power six ऐसा कुछ जूल आना चाहिए, ठीक है। तो देखिए टेन का पावर सिक्स जूल है तो इसको हम मेगा जूल कर सकते हैं, तो डायरेक्ट हम इसको कर सकते हैं ten eight zero six point four joule, ऐसा कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर दिया है कि द रेडिएशन प्रेशर, तो ये हम लोग रेडिएशन प्रेशर ये टर्म हम लोग नहीं पढ़े हैं, ठीक है, बट मैं आपको बता देता हूँ इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। रेडिएशन प्रेशर का जो फॉर्मूला होता है वो होता है आपका P equals to intensity by light, speed of light. तो इंटेंसिटी आप निकाल चुके हो, स्पीड ऑफ लाइट पता है, तो यहाँ से आपका निकल जाएगा क्या, ये जो P है आप इसको पावर मत समझना, this P is called pressure. आई बात समझे। तो प्रेशर का यूनिट क्या होता है, newton per metre square, clear है। तो और प्रेशर का दूसरा फॉर्मूला क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया। तो हमसे क्या पूछा गया है, रेडिएशन प्रेशर पूछा गया है एंड फोर्स। तो रेडिएशन प्रेशर हम लोग निकाल लेंगे। रेडिएशन प्रेशर का फॉर्मूला क्या होता है, आई बाई सी होता है। C is called velocity of light, I is called intensity. तो दोनों का फॉर्मूला हम पुट कर देंगे। सी के जगह पर आ जाएगा three into ten to the power eight, और इंटेंसिटी जो हम निकाल चुके थे पहले, इंटेंसिटी, इंटेंसिटी हम लोग कितना निकाले तो वन पॉइंट फोर ऐसे कुछ, ये दिया हुआ तो है इंटेंसिटी, है ना। तो one point four into ten to the power three ये हो जाएगा। तो टेन का पावर थ्री और ऐसे मतलब करके आपको यहाँ सॉल्व करके आपका निकल जाएगा आपका ये आपका पावर सॉरी रेडिएशन प्रेशर निकल जाएगा। तो उसी तरह से फोर्स भी निकल जाएगा, रेडिएशन फोर्स निकलेगा। तो फोर्स देखिए, फोर्स रेडिएशन प्रेशर जैसे निकला तो force equals pressure equals to होता है फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है ना। तो फोर्स निकालना है रेडिएशन फोर्स, तो कितना हो जाएगा, प्रेशर इंटू हो जाएगा एरिया आपका। तो ये फॉर्मूला आपका हो जाएगा। तो इसमें पुट करके आप निकाल लो, ठीक है। उसके बाद देखिए इलस्ट्रेशन आपका 3.3, यहाँ पर देखिए क्या बोल रहा है कि a bulb lamp emits light of mean wavelength, ठीक है। मीन वेवलेंथ मैंने आपको जब लाइट पढ़ाया था तब मैंने आपको बताया था कि मीन वेवलेंथ का मतलब क्या होता है, ठीक है। खैर जो भी है, ऑफ 4500 एंगस्ट्रम, तो 4500 एंगस्ट्रम है और तो एंगस्ट्रम है। उसके बाद और पढ़ते हैं, the lamp is rated 150 watt, यानी जो हमारे पास जो बल्ब है या जो लैंप है उसमें रेटिंग्स है, उसमें लिखा हुआ है 150 watt and 8% of the energy appears as emitted light, ठीक है। तो इसमें से जो 8% एनर्जी है वो एमिटेड लाइट में अपीयर हो जाती है, मतलब ऐसा अपीयर होता है कि खर्च होता है, ठीक है। How many photons are emitted by the lamp per second. देखिए मैंने आपको पहले ही बोला था कि इस पर यह भी सवाल पूछ सकता है कि नंबर ऑफ फोटॉन्स निकालने के लिए, तो नंबर ऑफ फोटॉन्स यहाँ पर निकालना है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि जो फोटोन का एनर्जी का फॉर्मूला होता है हमारे पास वो होता है एच सी बाई लेमडा, ठीक है। <clears throat> अब एच होता है प्लांक्स कांस्टेंट, जिसका वैल्यू हमको पता है, नहीं पता है तो ऊपर नोट्स में देख लो।
ठीक है। उसके बाद सी वेलोसिटी ऑफ लाइट होता है, लेमडा हमारे पास दिया हुआ है, लेमडा कितना दिया हुआ है सवाल में, 4500 एंगस्ट्रम दिया हुआ है लेमडा, तो उसके जगह पर हम पुट कर देंगे 4500 एंगस्ट्रम है, तो इसको मीटर में बदल देंगे तो टेन का पावर माइनस टेन मीटर हो जाएगा, <clears throat> ठीक है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये फॉर्मूला निकाल के हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से हम हमारा क्या निकल जाएगा, एनर्जी निकल जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए यूजफुल पावर कैसे निकालेंगे हम लोग, तो कितना पावर, 8% अगर खर्च हो जाता है तो यूजफुल कितना होता है, तो हम अगर यूजफुल पावर निकालना चाहेंगे तो यहाँ पर यूटिलाइज्ड एनर्जी जो होगा एमिशन का पर सेकेंड, वो इस तरह से दिया होगा, यूटिलाइज पावर, ठीक है ना। तो यूटिलाइज पावर का जो फॉर्मूला होगा, इसको छोड़िए, यूटिलाइज पावर का जो फॉर्मूला होगा वो देखिए 150 वाट तो मेरे पास आता था, इसका 8% अपियर्स एज एमिटेड लाइट, ठीक है ना। तो 150 वाट मेरे पास आता था, इसमें से 8% ही क्या हुआ, अपीयर हो रहा था, तो बचा कितना, एक जीरो एक जीरो खत्म, टू फाइव जा टेन, टू फोर जा एट, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, मतलब चार तिया बारह, ट्वेल्व वाट, मतलब डेढ़ सौ वाट का जो बल्ब है वो बारह वाट यूटिलाइज यूजफुल होता है उस, है ना, बाकी वेस्ट चला जाता है यहाँ पर, कुछ भी है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर जो है हमको क्या निकालना है, नंबर ऑफ फोटोन्स निकालना है। तो नंबर ऑफ फोटोन्स कैसे निकलेगा, तो जैसे आपका आप ये समझ लो कि नंबर ऑफ फोटोन्स निकालने के लिए अगर हम कैपिटल एन की बात करते हैं तो ये आपका हो जाएगा यूजफुल पावर यानी पी अपॉन एनर्जी, ठीक है। तो ये सारा चीज़ आपका यहाँ से नि-, निकल जाएगा पूरा। तो एनर्जी की वैल्यू तो हम निकाल चुके हैं इसके पहले, देखो एनर्जी कितना निकाले, six point six three into ऐसा करके कुछ आएगा इसमें, ठीक है ना। तो एनर्जी इक्वल्स टू क्या होता है, एच न्यू होता है, तो या एच सी बाई लेमडा होता है, ठीक है। तो यहाँ पर अगर ध्यान से देखा जाए तो एनर्जी इक्वल्स टू हो जाएगा आपका, सॉरी नंबर ऑफ फोटॉन्स जो होगा, या कैपिटल एन कह लो या स्मॉल एन कह लो, वो है आपका ई अपॉन, सॉरी ई नहीं, पी अपॉन ई, और ई की वैल्यू क्या होती है, ई की वैल्यू होती है एच सी अपॉन लेमडा, और ऊपर हो गया आपका पी, तो ये लेमडा ऊपर चला जाएगा। तो फाइनल जो फार्मूला होगा हमारे पास, फाइनल फार्मूला क्या होगा, P into lambda by H into C. तो अब देखिए एच और सी का वैल्यू पता है, लेमडा का वैल्यू पता है, पावर है आपका निकाल चुके हो आप 12 वाट आपका जो यूटिलाइज है, ठीक है। तो यहाँ से आपका इस तरह से सॉल्व करके आपका ये आंसर निकल जाएगा नंबर ऑफ फोटोन, ठीक है। तो ये था आपका आज का न्यूमेरिकल लेक्चर, ठीक है। आज हम लोग एक और चीज़ पढ़ने वाले हैं जिसका अब देखिए, अब हम लोग पढ़ेंगे Einstein Photoelectric Equation, ठीक है। तो मैं आपको इसके पहले कि मैं आपको Einstein Photoelectric Equation मैं आपको बताऊँ, तो आप लोगों ने जैसे देखा है कि जो भी हम लोग पढ़ रहे हैं अभी तक वो हम लोग वेव्स के बारे में पढ़ रहे हैं पूरा, है ना। तो आपको मैं पहले आपको बताना चाहता हूँ कि जो wave theory था ना लाइट का, वो फेल्योर हुआ। फेल्योर क्यों हुआ ये आप समझिए। ये अगर आप समझ लेंगे तो उसके बाद Einstein Photoelectric Equation आपको पढ़ने में मज़ा आएगा। तो सबसे पहला पॉइंट देखिए, according to wave theory of light when light incident on a surface, wave theory of light के अकॉर्डिंग ऐसा बोला गया था कि जब लाइट जो है किसी सरफेस पर इंसिडेंट होगी, ठीक है, तो क्या होगा, energy distributed continuously over the surface. तो एनर्जी जो है सरफेस पे कॉन्टिन्यूसली, कॉन्टिन्यूसली डिस्ट्रीब्यूट होगा। So the electron must take time interval to accumulate sufficient energy to come out, ठीक है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन को टाइम लगना चाहिए, बट एक्सपेरिमेंट में ऐसा कुछ पाया नहीं गया, ठीक है। मैंने आपको लास्ट Lecture में आपको मैंने एक टाइम लैग करके आपको एक टर्म बताया था और मैंने बताया था कि एक्सपेरिमेंट जब किया गया तो वहाँ पर टाइम कुछ भी नहीं लग रहा था, जैसे ही इंसिडेंट हुआ और यहाँ से फटाक से एमिशन स्टार्ट हो गया, तो इसके बीच जो टाइम गैप था वो ज़ीरो था, तो इस वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ। दूसरा जो प्रॉब्लम हुआ, फेल्योर होने का जो कारण था वो ये था कि जैसे हम <clears throat> कोई भी मेटल सीट है उस पर अगर लाइट इंसिडेंट हो रही है तो कुछ इंटेंसिटी होगा, तो अगर हम इंटेंसिटी को बढ़ाते हैं, अगर हम इंटेंसिटी को बढ़ाते हैं तो अगर हम इंटेंसिटी को बढ़ाएँगे तो अकॉर्डिंग टू रूल ज़्यादा एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन एमिशन होना चाहिए, है ना, more energetic electron, electrons should be emitted, so that stopping potential should be intense, intensity dependent, है ना। क्यों? क्योंकि जो जैस-, जैसे देखिए लॉजिक समझिए आप, जब कोई भी मेटल सीट पर हम ऐसा कर रहे हैं, इंसिडेंट कर रहे हैं, ठीक है, इंटेंसिटी का लाइट, और अगर हम इंटेंसिटी को बढ़ाएँ तो इंटेंसिटी को जब बढ़ाएँ तो ज़्यादा एनर्जी वाला इलेक्ट्रॉन हमारे पास निकलना चाहिए, ठीक है ना। ये जो इलेक्ट्रॉन निकलेगा यहाँ से, ये इस इलेक्ट्रॉन की एनर्जी अधिक होनी चाहिए, क्योंकि स्टॉपिंग पोटेंशियल है ना, ताकि जो है स्टॉपिंग पोटेंशियल जो होता है वो आपका इंटेंसिटी डिपेंडेंट रहे, ठीक है। तो ये जब एक्सपेरिमेंट किया गया तो ऐसा नहीं पाया गया, तो इसलिए ये भी आपका क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। उसके बाद और wave theory of light किसके वजह से रॉन्ग हुआ, अकॉर्डिंग टू wave theory ऐसा बोला गया था कि if intensity is sufficient then at each frequency electron emission will be possible, ठीक है, इलेक्ट्रॉन एमिशन इज पॉसिबल, तो ऐसा होना चाहिए था अकॉर्डिंग टू wave theory, क्योंकि देखो अगर इंटेंसिटी हम सफिशिएंट इंटेंसिटी ले रहे हैं तो हमको किसी भी फ्रीक्वेंसी पे ये ऑब्जर्व होना चाहिए एमिशन। बट यहाँ पर इसका मतलब ये हो जाएगा कि it means that there should not be existence of threshold frequency, ठीक है। तो थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी जो हम लोग पढ़े हैं न्यू टी एच, इसकी कोई एग्जिस्टेंस नहीं रहेगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी को एक्सप्लेन किया गया। तो ये सारे जो पॉइंट्स हैं, ये पॉइंट्स मैंने तीन पॉइंट्स आपको बताया, ये पॉइंट्स कॉन्ट्राडिक्ट कर रही है, ठीक है। तो ये सारा पॉइंट्स इसके वजह से जो हुआ wave theory of light failure हुआ। तो उसके बाद आइंस्टाइन साहब आए और उन्होंने स्टार्ट किया, उन्होंने अपना Photoelectric Equations दिया। तो क्या हुआ ये देखिए, आइंस्टाइन साहब ने बोला कि when a photon of energy h nu falls on a metal surface, the energy of photon is absorbed by the electron and is used in two ways. उनका कहने का ये मतलब था कि जब एच न्यू एनर्जी की फोटॉन्स इंसिडेंट हुई तो, तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, ये इलेक्ट्रॉन क्या करता है, इस एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है। क्या करता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, ठीक है। और यहाँ पर दो तरह से उसका इस्तेमाल करता है। तो पहला यूज क्या होता है कि a part of energy is use to overcome the surface barrier and come out of the metal surface. This is, this part of energy is called work function, ठीक है। तो वर्क फंक्शन इसी को कहते हैं कि उससे कम एनर्जी पे एमिशन नहीं होगा। क्योंकि देखिए नॉर्मली लॉजिक भी यही कहता है कि जैसे कोई भी एमिशन हम सॉरी इंसिडेंट कर रहे हैं, इंसिडेंट कर रहे हैं तो ऐसा तो नहीं होगा ना कि इंसिडेंट किए और कुछ देर के बाद इसमें कुछ टाइम लगता है, तो कुछ देर के बाद एमिशन स्टार्ट होगा। तो कुछ जो टाइम लगा, लॉजिक ये कहता है कि जब इंसिडेंट होगा तो टाइम लगना चाहिए, तो टाइम लगा तो क्या वो टाइम क्यों लगा, क्योंकि जो एनर्जी आ रही थी एच न्यू यहाँ से, ये एनर्जी जब मेटल सीट पे पड़ी, इस मेटल सीट पे जब पड़ी तो इसके अंदर जो इलेक्ट्रॉन थे, ये इलेक्ट्रॉन तो ऐसा तो नहीं है ना कि एनर्जी आई और फटाक से इलेक्ट्रॉन जंप करके निकल गया, ऐसा तो नहीं होता है। क्योंकि आप याद करिए केमिस्ट्री में हम लोगों ने पढ़ा था कि कोई भी इलेक्ट्रॉन जब, अ, ऑर्बिट से बाहर निकलती है तो उसको एनर्जी देना पड़ता है। तो शुरू में क्या हुआ कि मेटल सीट था, इस पे एनर्जी आई, अब इस मेटल के जो इलेक्ट्रॉन थे इस वाले एच न्यू को एब्जॉर्ब किया, और एब्जॉर्ब करने के बाद इस इलेक्ट्रॉन की जब एनर्जी बहुत ज़्यादा बढ़ गई तब एमिशन स्टार्ट हुई। तो देखो आने इसमें और इसमें, इन दोनों के बीच में टाइम गैप था, ठीक है। तो इसको बोलते हैं वर्क फंक्शन। दूसरा जो पॉइंट उन्होंने बताया आइंस्टाइन साहब ने, उन्होंने ये बताया कि the remaining part of the energy is used in giving A velocity v to the emitted photoelectrons, this is equal to the maximum kinetic energy of photoelectrons, that is half into V max square, where m is the mass of the photoelectrons. ठीक है, तो ये बात उन्होंने बताया। ठीक है, तो यहाँ पर, यहाँ पर आप ये समझ लीजिए कि if the sufficient, if energy is sufficient, अगर मान लेते हैं कि एनर्जी सफिशिएंट है तो इलेक्ट्रॉन कम्स आउट होगा, मतलब निकलेगा without any time delay. It means photoelectric effect is an instantaneous process, है ना, यही मतलब हुआ ना इसका। तो यहाँ पर अगर इंस्टेंटेनियस प्रोसेस है, ठीक है, तो अगर इंस्टेंटेनियस प्रोसेस है तो, तो यहाँ पर देखिए, if intensity is the given source, है ना, मतलब आइंस्टाइन साहब ने यही सब बातें बताई कि if intensity of the given source is increased the number of photons increases. मान लीजिए कि आप कोई मेटल सरफेस है, इस पर कुछ इंटेंसिटी का लाइट आप इंसिडेंट करा रहे हो, तो आपने इंटेंसिटी को बढ़ाया, इंटेंसिटी को जब बढ़ाया यानी पहले जितनी फोटोन आ रही थी अब ज़्यादा फोटोन आएगी, है कि नहीं, यही होना चाहिए। So that more number of electrons are emitted and greater saturation current is obtained. It means saturation current depends upon intensity of the given source. तो दूसरा कंक्लूजन उन्होंने ये निकाला कि जो आई एस जो होता है सैचुरेशन करंट, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा इंटेंसिटी का। आई बात सुनिए, तो किसी भी टाइम पे अगर मान लिया जाए कि ऐसा देखिए, ये आपका मेटल है, फोटोन है, ये देखो आया तो फोटोन आने के बाद ये इलेक्ट्रॉन निकला, this is called photo electrons. तो इस इलेक्ट्रॉन को निकालने में phi equals to H into nu naught, this is called work function. Phi is called work function, H is called Planck's constant and nu naught is called threshold frequency, उसको कह सकते हो आप, ठीक है। तो ये दो बातें उन्होंने आइंस्टाइन साहब ने बताई कि, कि जो भी, अ, फोटोन एनर्जी जो भी आएगी तो मेटल सरफेस पर जब आएगी तो यहाँ का इस मेटल का जो इलेक्ट्रॉन होगा वो एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा और इस एनर्जी को दो तरीके से यूज करेगा, पहला यूज इसमें करेगा, दूसरा यहाँ पर करेगा। तो देखिए पहला यूज क्या है कि a part of energy is use to overcome the surface barrier, कुछ इसका सरफेस बैरियर को है ना ओवरकम करने में यूज होता है, and comes out the metal surface, है ना। This part of energy is called work function. तो इसको हम लोग वर्क फंक्शन बोलते हैं क्योंकि इस, इससे कम एनर्जी में एमिशन होगा ही नहीं। After that जो है the remaining part of the energy is used in giving velocity, है ना, बाकी जो एनर्जी है इलेक्ट्रॉन को वेलोसिटी देने में काम आती है, और जब ये इलेक्ट्रॉन को वेलोसिटी देंगे तो इसके पास this is equal to the maximum kinetic. तो यहाँ पर जो है एमिटेड इलेक्ट्रॉन जो होगा, तो इस एमिटेड इलेक्ट्रॉन के पास एक मैक्सिमम काइनेटिक एनर्जी होगी और वो होगी हाफ इंटू एम इंटू ऐसे समझ लो V, capital V into sorry V max square, ऐसा। क्लियर है? तो ये चीज़ देखिए, तो according to law of conservation of energy, अगर हम लोग यहाँ पर कंजर्वेशन लॉ एनर्जी का लगाएँगे तो आपको मैं बता दूँ कि जो एच न्यू एनर्जी आई, ठीक है, तो एच न्यू एनर्जी जो है रियल में इसको तीन भाग में बंटना चाहिए, बट यहाँ पर दो ही भाग में बटा। क्यों? क्योंकि देखो तीन भाग में कैसे कैसे बटेगा। एक तो आपका इलेक्ट्रॉन का काइनेटिक एनर्जी वो बढ़ाएगा, ठीक है, दूसरा आपका energy required to make electron free from the metal surface, तो इलेक्ट्रॉन को फ्री होने के लिए, यानी आप ऐसा समझ लो कि जो फाई है, फाई नॉट, ये भी तो एनर्जी ही है, फाई नॉट क्या है, वर्क फंक्शन है, वर्क फंक्शन एनर्जी ही होता है। और तीसरा जो एनर्जी होगा कि जैसे यहाँ से फोटोन आया और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन था, तो ये फोटोन जब आएगा तो इस इलेक्ट्रॉन से टकराएगा, तो यहाँ पर कॉलिजन होना चाहिए। तो इस केस में कॉलिजन के जो एनर्जी है, मतलब जो एनर्जी लॉस्ट है उसको मान लिया गया है ज़ीरो, ठीक है, तो इसको ज़ीरो माना गया है ताकि जो काइनेटिक एनर्जी जो इलेक्ट्रॉन हो है वो मैक्सिमम हो सके। ये तभी होगा, है ना, जब आपका कॉलिजन काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम तभी होगा जब कॉलिजन में जो एनर्जी लॉस है उसको हम ज़ीरो मान लें, ठीक है। तो एनर्जी फाइनली दो ही तरह से यूज़ किया गया। तो यहाँ पर देखिए एच न्यू जो है वो किसके किसके बराबर हो जाएगा, एक तो आपका इलेक्ट्रिक, अ, क-, अ, इलेक्ट्रॉन का काइनेटिक एनर्जी ब-, बढ़ाएगा तो वो काइनेटिक एनर्जी मैक्सिमम हो जाएगा और प्लस वर्क फंक्शन। तो ये आपका this equation is known as Einstein equation of photoelectric emission, या फिर इसको कहते हैं Einstein Photoelectric Equations. तो ये था आपका Einstein Photoelectric Equations, ठीक है। तो इसमें ये देख लो H nu equals to five plus half V max square, तो यहाँ से H naught H into nu naught plus half V max square ऐसा हो जाएगा, क्योंकि जो फाई की जो वैल्यू होती है, ये फाई की जो वैल्यू होती है यहाँ पर देखो phi equals to H nu naught है, ठीक है ना, तो उसकी वैल्यू रख देंगे। तो यहाँ से अगर ध्यान से देखा जाए तो अब इसको अगर मेरे पास क्या था H nu equals to H nu naught और plus half into M into V max square, ये था। तो जब इसको हम इधर करेंगे तो ये आ जाएगा H nu minus H nu naught, तो इसमें से आपका एच कॉमन हो जाएगा और ये हो जाएगा न्यू माइनस न्यू नॉट, और दिस इक्वल्स टू ये इसके बराबर हो जाएगा half into M into V max square, जो कि आपका यहाँ पर दिखाया गया है। क्लियर है? तो ये सारा चीज़ आपका क्लियर होना चाहिए अच्छे से। उसके बाद देखिए ग्राफ के बारे में हम लोग थोड़ा सा हम लोग ग्राफ भी पढ़ेंगे, ठीक है, क्योंकि ग्राफ भी बहुत ज़रूरी होता है कि किस तरह से रिलेशन रखता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए ग्राफ वेरिएशन कैसे हो रहा है। ये हमारे पास फॉर्मूला जो हम लोग finally this is called Einstein photoelectric equation, ठीक है। तो इसमें आपका देखिए ग्राफ बिटवीन, यहाँ पर देखिए variation of laws of photoelectric emission based on Einstein photoelectric equation. तो क्या-क्या वेरिएशन हुआ? तो पहला वेरिएशन ये हो गया कि if nu is less than nu naught then half V max square is negative. जाहिर सी बात है कि यहाँ से अगर देख सकते हैं कि अगर न्यू नॉट अगर बड़ा हो गया न्यू से, तो यहाँ पर जो काइनेटिक एनर्जी होगा वो क्या हो जाएगा, ये आपका हो जाएगा नेगेटिव। तो अगर काइनेटिक एनर्जी नेगेटिव हुआ तो क्या पॉसिबल है? क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि एनर्जी जो है वो है आपका स्केलर क्वांटिटी। आई बात समझ में? तो एनर्जी ऑलवेज क्या होगा, पॉजिटिव होगा, एनर्जी नेगेटिव नहीं हो सकता है। तो यहाँ पर देखिए which is not possible therefore for photoelectric emission. तो पहला कंक्लूजन ये है कि न्यू जो होगा, न्यू जो होगा वो ऑलवेज न्यू नॉट से बड़ा होगा। So this is called threshold frequency and this is called emission frequency of emission. Now the second point is since one photon emits one electron, so the number of photoelectrons emitted per second is directly proportional to the intensity of light. तो ये सारा करेक्शंस किन्होंने किया? आइंस्टाइन साहब ने किया, ठीक है। उसके बाद द थर्ड पॉइंट है it is clear that half into V max, half M V max square is directly proportional to, यानी काइनेटिक एनर्जी जो है ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू न्यू हो गया। आई बात सुनिए, कहने का ये मतलब है, हाँ, काइनेटिक एनर्जी जो है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किसको हो गया? क्यों, क्यों ऐसा हुआ? यहाँ पर देखिए मेरे पास जो फॉर्मूला है वो है half into M into V max square, ऐसा समझ लो आप, ऐसे लिखे अच्छे से लिखते हैं, half into M into V max square. यहाँ पर देखिए this equals to H into nu minus nu naught. अगर ध्यान से देखा जाए तो ये जो है ये क्या है, कांस्टेंट है। H is called Planck's constant, H is called Planck's constant. तो अगर ये कांस्टेंट है तो फाइनली काइनेटिक एनर्जी किस पे डिपेंड की, फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड की। यानी Kinetic energy is directly proportional to frequency as h and nu naught are constant. तो this shows that kinetic energy of the photoelectron is directly proportional to the frequency of light of incident. ठीक है, the next point is photoelectric emission is used, sorry, photoelectric emission is due to collision between a photon and electron. तो as such there cannot be any significant time lag between incident of photon and emission of photoelectrons. That is, the process is called instantaneous. It is found that delay is 10 to the power minus only 10 to the power minus 8 second. तो देख सकते हैं कि कितना बहुत कम है, एक सेकेंड से बहुत छोटा होता है, ये वन बाई टेन का पावर एट सेकेंड है, मतलब बहुत कम है ये, ठीक है ना। तो इतने कम टाइम का गैप होता है तो इसको हम लोग नेग्लेक्ट कर देते हैं। आई बात समझ में? तो यहाँ पर अब हम लोग पढ़ते हैं application of photoelectric effect. तो आपको मैं बता दूं कि जो Photoelectric effect होता है उसके कई सारे एप्लीकेशन हैं। देखिए आप, आपने देखा ऐसा कि ये मेटल सीट है, इस पे, अ, एच न्यू फ्रिक्वेंसी के फोटोन्स जो है वो इंसिडेंट हो रही है, तब यहाँ से इलेक्ट्रॉन का एमिशन हो रहा है, इस इलेक्ट्रॉन के पास काइनेटिक एनर्जी होगा, इस इलेक्ट्रॉन के पास मोमेंटम होगा, इस मतलब कई सारे चीज़ हम लोगों ने पढ़ा। तो अभी जानने वाली ये बात है कि जिस चीज़ को हम लोग तीन Lecture से पढ़ रहे हैं और इतना लगातार पढ़ रहे हैं, आखिर उसके एप्लीकेशंस क्या-क्या हैं। तो यहाँ पर देखिए ये सारा सबसे पहला एप्लीकेशन है आपका ऑटोमेटिक फायर अलार्म में, ठीक है। ऑटोमेटिक फायर अलार्म के केस में क्या होता है कि जब आग लगती है, ठीक है, तो आग लगने के बाद उसका टेम्परेचर बढ़ जाता है, तो वहाँ से रेडिएशन होता है और वहाँ पर एक ऐसा कुछ लगा रहता है मेटल सीट टाइप का, तो जैसे ही ये सीट गर्म होगा तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन का एजेक्शन होगा, और जब इलेक्ट्रॉन का एजेक्शन होगा तो इसको क्या करते हैं, एक सर्किट से जोड़ देते हैं। तो सर्किट से जब जोड़ते हैं तो करंट फ्लो होने लगता है, और करंट फ्लो, अ, होने लगता है तो यहाँ पर अलार्म भी लगा हुआ है साथ में, तो अलार्म बजने लगती है। तो ये हो गया आपका सबसे पहला यूज। दूसरा जो यूज इस्तेमाल है ऑटोमेटिक बर्गलर अलार्म, तो ये भी उसी टाइप का है। फिर आपका scanner in television transmission, television transmission में स्कैनर के रूप में इस्तेमाल होता है। चौथा जो आपका reproduction of the sound in cinema film, ठीक है, सि-, सिनेमा जो होती है, मूवी थिएटर जो होती है, ठीक है, मूवी थिएटर नहीं मूवी, सिनेमा फिल्म जो होता है उसमें हम लोग रिप्रोडक्शन करते हैं साउंड का, तो उसमें भी Photoelectric effect का इस्तेमाल होता है, क्लियर है। उसके बाद आपका in paper industries to measure the thickness of the paper, तो पेपर इंडस्ट्री में कौन सा, मतलब देखो, क्योंकि देखो ये जो पेपर होता है, पेपर का थिकनेस को मेज़र करने के लिए, ठीक है, कितना मोटा है। आप देखो जेरोक्स वाला जो पेज होता है वो उसमें कुछ पी करके आता है, ठीक है ना, eighty P, twenty P, one twenty P ऐसे करके कुछ आता है। तो उस तरह से पेपर इंडस्ट्री में पेपर के थिकनेस को यूज़ मेजर करने के लिए Photoelectric effect का इस्तेमाल होता है। और कहाँ पर होता है? टू लोकेट फ्लॉज और holes in the finished goods. जो फिनिश्ड गुड्स है, जो भी फिनिशिंग के बाद उसमें अगर मान लिया कहीं पर होल है तो उसको लोकेट करने के लिए Photoelectric effect का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर है इन एस्ट्रोनॉमी, तो एस्ट्रोनॉमी तो बहुत बड़ी चीज़ है, जितना भी वो जो एरोप्लेन्स वगैरह का जो बनता है उसमें एस्ट्रोनॉमी के केस में, तो एस्ट्रोनॉमी का उसका बहुत एप्लीकेशन है, ठीक है। <clears throat> तो वो आप देख लो। नेक्स्ट जो आपका एप्लीकेशन है Photoelectric effect का, वो है आपका to determine opacity of solid and और एंड लिक्विड, ठीक है। तो ओपेसिटी यहाँ पर एक नया टर्म है, ठीक है, इसको आप देख लेना डिक्शनरी में ओपेसिटी का क्या मतलब होता है, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं आ रहा है इसलिए मैं आपको स्किप कर रहा हूँ। ये पॉइंट नंबर एट में आपको नहीं एक्सप्लेन कर रहा हूँ। Automatic switching of street light, point number nine. तो स्ट्रीट लाइट में कभी-कभी क्या होता है, ऑटोमेटिक स्विचिंग करते हैं। ऑटोमेटिक स्विचिंग कैसे करते हैं वहाँ पर आप समझ लीजिए। जैसे मान लीजिए कि खंबा है, तो यहाँ पर आपका स्ट्रीट लाइट लग गया, यहाँ पर ऐसे स्ट्रीट लाइट लगा, तो रात में क्या होता है यहाँ पर, मतलब यहाँ पर आपने स्ट्रीट लाइट में एक चीज़ देखा होगा कि अभी तो बहुत सोलर प्लेट वाला स्ट्रीट लाइट आ गया, बहुत ज़्यादा, हर खंबे पे एक सोलर सोलर प्लेट लगता है। तो मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ automatic switching of street light. तो इस केस में क्या होता है, जैसे लाइट है, ठीक है ना, तो यहाँ पर एक कुछ भी छोटा सा सर्किट लगा दिया, एक मेटल लगा दिया, अब इसको एक सर्किट से जोड़ दिया, ठीक है, तो एक सर्किट, तो जैसे ही सनलाइट हुआ, तो सनलाइट हुआ यानी एक्सेस ऑफ लाइट हो गया, तो एक्सेस ऑफ लाइट हुआ मतलब ये एमिशन स्टार्ट हो गया, तो एमिशन स्टार्ट हुआ तो इस इलेक्ट्रॉन को एक सर्किट से जोड़ देंगे तो करंट फ्लो होने लगेगा। तो यहाँ पर जो है जैसे ही करंट फ्लो होगा तो सर्किट में कुछ इस तरह से इंतजाम किया जाता है कि वो जो है स्विच जो है ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो गया automatic switching of street light. और भी कई सारे यूजेस हैं to control the temperature of furnace, temperature furnace के टेम्परेचर को कंट्रोल करने में इस्तेमाल होता है, फोटोमेट्री में यूज़ होता है, ठीक है, ब्यूटी मीटर में यूज़ होता है to measure the fair complexion of skin, skin का फेयर कॉम्प्लेक्शन कितना सुंदर है या नहीं है, ये फिल्म इंडस्ट्री में बहुत ज़्यादा यूज़ होता है ये ब्यूटी मीटर, ठीक है। उसके बाद आपका light meter used in cinema industry to check the light, ठीक है ना। तो सिनेमा इंडस्ट्री में देखते हो आजकल जो सिनेमा बनती है वो बहुत ज़्यादा, मतलब उसकी जो आ, क्या कहते हैं उसको, ये कंट्रास्ट जो होता है, मतलब क्लैरिटी जो होता है पिक्चर की, वो बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। तो वहाँ पर, वहाँ पर भी सिनेमा में आपका, सिनेमा इंडस्ट्री में कि कितना ज़्यादा या कम लाइट है, तो उसके लिए आपका एक लाइट मीटर लगता है। लाइट मीटर इंडिकेट करता है कि जो आपका कैमरा के साथ वो इंटरलिंक्ड होता है, ठीक है, तो वो बताता है आपको कैसे कैसे, मतलब कितना ज़्यादा या कितना कम इंटेंसिटी का लाइट है। क्लियर है। उसके बाद आपका होता है फोटो इलेक्ट्रिक सॉर्टिंग, ठीक है, उसके बाद आपका फोटो काउंटिंग, फिर मेट्रोलॉजी। तो इतने सारी चीज़ों में आपका इस्तेमाल होता है। अब इसमें से देखिए कुछ कुछ पॉइंट ऐसे होंगे जो मैंने आपको एक्सप्लेन नहीं किया, जैसे आपका पॉइंट नंबर 14 है, 15 है, 16 है। तो आप इतना मत सो, सम, सोचो, आपको जो प्रैक्टिकल लाइफ में जैसे ऑटो ऑटोमेटिक फायर अलार्म ये आपको पता है, और आपका जैसे देखो ब्यूटी मीटर ये आपको पता नहीं है, लेकिन आपको ये पता होना चाहिए। फिर आपका जैसे देखो एक पेपर इंडस्ट्री वाला जो ये वाला चीज़ है, तो ये आप चार पांच एप्लीकेशन भी अगर आप समझ लोगे तो कहने का मतलब देखो Photoelectric इफेक्ट इसलिए इसको मॉडर्न फिजिक्स में रखा गया क्योंकि इसको कई सारा आ, मतलब यूज़ है इसका, और आने वाले फ्यूचर में इसका मतलब जैसे अभी इस पर बहुत सारा रिसर्च चल रहा है, आप मतलब अभी जो बहुत सारे लोग जो पीएचडी करते हैं इस फील्ड में फिजिक्स में, तो उनको बहुत सारे लोग रिसर्च करते हैं इस पर, ठीक है। तो ये बहुत बड़ी टॉपिक है। मैं जो आपको पढ़ा रहा हूँ पूरे मॉडर्न फिजिक्स का, मैं पूरा मॉडर्न फिजिक्स जो पढ़ाऊँगा रियली में हो सकता है कि वो पाँच परसेंट भी ना हो, ऐसा हो सकता है, इतना ज़्यादा है मॉडर्न फिजिक्स। जितनी भी चीज़ें अभी देख रहे हो, जितने भी साइंटिफिक रिसर्च हो रहे हैं, ये सारा मॉडर्न फिजिक्स में ही आती है सारे, ठीक है। तो उसी को मॉडर्न फिजिक्स मतलब आफ्टर 1900 के बाद रिसर्च इज गोइंग ऑन। जब इलेक्ट्रॉन का खोज हुआ उसके बाद सारी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें फिजिक्स में बहुत सारा कॉन्सेप्ट जो है वो बदल गया। तो इलेक्ट्रॉन का खोज, डिस्कवरी ऑफ इलेक्ट्रॉन के बाद ही जो है वो पूरी पूरी मतलब वो जितना भी हम लोग चीज़ पढ़ते हैं वो डिस्कवरी ही है, है ना। तो मॉडर्न फिजिक्स में सारी चीज़ों को रखा गया। तो हम लोग नेक्स्ट जो टॉपिक होगा हमारा, नेक्स्ट जो लेक्चर होगा वो हम पढ़ेंगे dual nature of matter, dual nature of radiation and matter. तो ये आपका हम आपको नेक्स्ट लेक्चर में आपको ये पढ़ाने वाला हूँ, ठीक है। तो आज आपका होमवर्क ये है कि होमवर्क के तौर पर आज आप क्या-क्या करना। सबसे पहला लेक्चर वन फिर से देखिए, लेक्चर टू फिर से देखिए, फिर आपका Assignment उसको करिए, प्लस इसमें मैंने दो क्वेश्चन करवाए हैं इस लेक्चर में, लेक्चर थ्री में, इसको देखिए पूरा से, ठीक है। इसको देखने के बाद आप एनसीईआरटी बुक अगर है तो ठीक है, नहीं है तो आप नेट से डाउनलोड कर लो, ठीक है। कौन सा चैप्टर डाउनलोड करोगे, ठीक है, अगर नहीं हो पाएगा तो आप मुझे बताओ। एनसीईआरटी का जो चैप्टर है वो है आपका शायद चैप्टर नंबर, मैं आपको अभी बता देता हूँ, मेरे पास लिखा हुआ है चैप्टर नंबर कितना है आपका, वन सेकेंड, मैंने लिखा था चैप्टर नंबर आपका ये हो जाएगा आपका नाइन के बाद टेन देन एलेवन, कहाँ गया, हाँ चैप्टर नंबर एलेवन, ठीक है। तो एन सी ई आर टी में आप चैप्टर एलेवन इंटरनेट से आप डाउनलोड कर लीजिए, आप नेट पे सर्च करोगे N C E R T chapter eleven twelfth physics तो फटाक से आ जाएगा, ठीक है। और उसको पीडीएफ डाउनलोड कर लीजिए और उस चैप्टर का लाइन बाय लाइन पढ़िए, आपको बहुत मज़ा आएगा और बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें। एक आध पॉइंट हो सकता है मेरे से गलती से छूट गया होगा तो उसको आप माइंड मत करो, आप उसको पूरे से अच्छे से कवर करो, ठीक है। तो आज का Lecture आपका यहीं तक है। आशा करता हूँ कि आप लोगों सभी जो है वो अच्छे से कर रहे होंगे, इसको पूरा अच्छे से पढ़िए, ठीक है। Okay, thank you.